Madhya Pradesh के रीवा में कांग्रेस नेता दीपक सिंह के नेतृत्व में रीवा के कलेक्टर कार्यालय के सामने धरना प्रदर्शन और डी एम को ज्ञापन सौंपा गया। आपको बता दें, प्रदर्शनकर्ताओं का कहना है कि विगत सत्रह वर्षों से रतनहरा और चोरहटा रोड बन रहा है, जिसमें दो सौ छियानवे करोड़ रुपए खर्च किए जा चुके हैं। कई बार टेंडर हुए बिना परफॉर्मेंस गारंटी अवधि पूर्ण होने से पहले ही नए प्रोजेक्ट ला दिए जाते हैं। वर्तमान में धूल इतनी ज़्यादा हो गई है जिससे लोग कोरोना महामारी से कम और दमा की बीमारी से ज़्यादा परेशान हो रहे हैं। इसके लिए आप जल्द से जल्द कार्रवाई करें। दो बिना किसी सुनियोजित तरीके से प्राइवेट कंपनियां काम कर रही हैं। घंटों ट्रैफिक में लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। ट्रैफिक की व्यवस्था को दुरुस्त किया जाए और कंपनी के ऊपर प्रशासन की लगाम लगाई जाए, जिससे काम सुनियोजित तरीके से हो सके। और साथ ही ये बताएं कि काम पूरा कब होगा। सिविल लाइन का काम नगरों के अंदर चल रहा है, वहां नगर निगम के अधिकारी और इंजीनियर तैनात किए जाएं और रेडियम के स्टॉपेज साइन बोर्ड लगें, जिससे लोग दुर्घटनाओं से बच सकें। और पहले एक लाइन खोदी जाए और उसके सी सी लगने के बाद ही दूसरी लाइन पर काम शुरू किया जाए। H B N news की खास रिपोर्ट।
क्योंकि दिल में ईमानदारी है, दिल में ईमानदारी है। यदि मेरी मौत भी हो जाए फिर भी यहीं पे स्टैचू बना देना और जब रोड बन जाए तो एक माला चढ़ा देना।
इंजीनियर दीपक सिंह जी द्वारा आज जो सड़क का काम चल रहा है उसको लेकर के ज्ञापन सौंपा गया है। उनके मुख्य बिंदु ये हैं कि जो सड़क का कंस्ट्रक्शन क्वालिटी है, जो अलग अलग तरह के काम किए जा रहे हैं, उनकी प्रॉपर मॉनिटरिंग की जाए और एक नियम अनुसार विधि अनुसार काम कराया जाए, एक प्रॉपर शेड्यूल बना करके उनकी मांगे कलेक्टर सर के सामने प्रस्तुत कर देते हैं और नियम अनुसार कार्य। उसमें हम वैधानिक कार्रवाई करवाएंगे।
घंटों जाम लगे रहते हैं, डाइवर्सन की व्यवस्था नहीं कराई गई है।
वो मैंने डी एस पी ट्रैफिक से बात कर ली है, वो शेड्यूल बना करके कलेक्टर साहब को दिखा रहे हैं, उसके हिसाब से कल से हो जाएगा डाइवर्जन।
से चौराहटा रोड के लिए आज यहाँ पर एकत्रित हुए थे। पहले हमारा धरना प्रदर्शन था, उसके बाद हमने कलेक्ट्रेट का घेराव किया और डी एम साहब के नाम का ज्ञापन था जो कि एस डी एम मैडम ने लिया है। हमारे ज्ञापन के प्रमुख बिंदु ये थे कि रतहरा से चौराहटा रोड जो कि सत्रह साल से बन रही है, कहीं ना कहीं दो सौ छियानवे करोड़ रुपए इसमें फूंक दिए गए, खर्च हो चुके हैं, पर रोडों की यथास्थिति उसी तरह बनी है। फिर से नया टेंडर हुआ है। तो मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि ये रोड यहाँ के नेता, यहाँ के ठेकेदार, यहाँ के अधिकारी के लिए दुधारू गाय बन चुकी है। रोटो रोड से ये लोग नोट कमाने का जो सिस्टम यहाँ पे चला रखा है, उसी सिस्टम को ख़त्म करने के लिए हमारे बीच में ममता सिंह से लेके हमारी नाजिया बेगम जी, खुतेजा खान, जाहिदा बेगम जी, सब कोई एक एक व्यक्ति यहाँ पे एकत्रित हुआ है और इसी चीज़ के लिए हम लोगों ने यहाँ पे ज्ञापन दिया है कि जल्द से जल्द ये रोड बनवाई जाए। वोट हम देते हैं, धूल हम खाते हैं, पेट्रोल डीजल में टैक्स सबसे ज़्यादा मध्य प्रदेश देता है, उसके बाद भी ये जनता का पैसा पानी की तरह बहाया जाता है चार जनों के बीच में। तो मेरा कलेक्टर साहब से यही निवेदन था कि जल्द से जल्द रोड का काम किया जाए और जहां पे स्टॉपेज है वो स्टॉपेज बनाया जाए रेडियम साइन के, जिससे दुर्घटनाएं ना हो, और धूल के लिए लगातार पानी का छिड़काव किया जाए जिससे धूल ना हो। और तीसरा नंबर बिंदु था कि नगर निगम ने अभी अभी जलकर को सौ से डेढ़ सौ रुपये कर दिया है। कोरोना महामारी का समय है, काम धंधे सबके बंद है, नौकरियों से लोगों को निकाल दिए गए हैं। इस समय सरकार को तो जनता की हितैषी बनना चाहिए, पर ये जनता के भक्षक बन चुके हैं और सौ की जगह डेढ़ सौ कर दिया है। हमने मांग की है कि इसको यथास्थिति में रखा जाए। मैं एक चीज़ आप लोगों को दिखाना चाहता हूं कि रतहरा के बीच में मैं गया हुआ था, कल की बात है। यहाँ पे जो ठेकेदार लिपापोती का काम कर रहे हैं, ये ज्ञापन की कॉपी आपको पास भी जाएगी। ये लोग लिपापोती जो स्टैंडर्ड पी डब्ल्यू डी का होता है रोड बनाने का, उसका कोई पालन नहीं किया जा रहा है। सिर्फ ऊपर ऊपर से चुपरा जा रहा है रोड को, और फिर आने वाले साल दो साल में फिर से रोड खत्म होनी है। इनका दिमाग क्या है कि परफॉर्मेंस गारंटी रोड की अवधि की गुणवत्ता की अवधि पूर्ण होने से पहले यहाँ के स्थानीय विधायक से लेकर यहाँ के स्थानीय शासन प्रशासन नया प्रोजेक्ट ला देते हैं, जिससे परफॉर्मेंस गारंटी की चेकिंग ही नहीं हो पाती, रोड की गुणवत्ता की चेकिंग ही नहीं होती और नया पैसा सेंक्शन करा लेते हैं। इस अंधकार का जीवन जो चल रहा है इस रीवा के अंदर, यहाँ की जनता सहने वाली नहीं है और अंतिम सांस तक हम लोग यहाँ की लड़ाई लड़ते रहेंगे जब तक हम लोगों को सफलता नहीं मिलती। धन्यवाद।
क्या सच है क्या झूठ, अब होगा जो सच वही Khabar. हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और देखते रहे H B N news.